जय हिंद फ्रेंड्स, मैं सुमित कुमार एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel learn with Sumit में। तो यार आज हम डिस्कस करने वाले हैं DU की notification जो आउट हो चुकी है। कल ये DU की notification आई है। मेरे पास बहुत बच्चों के मैसेज आए कि सर आप थोड़ा सा गाइड कर दीजिए कि किन किन बातों को हमें ध्यान में रखना है, because 125 page की notification है। ठीक है, कुछ बच्चों के डाउट्स क्या थे कि सर अब अपना रिजल्ट तो भी आया नहीं है बोर्ड का, तो हम कैसे अप्लाई कर दे, क्या हम अप्लाई कर सकते हैं, बाद में तो नहीं भरना होगा अलग से कुछ। तो ये सारी बातें भी डिस्कस करूंगा और भी जो इंपॉर्टेंट Important points हैं इस notification में, सबको मैं डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूं। इसमें आपको notification से रिलेटेड सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। इसके अलावा मैं चाहता हूं कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको किस किस टॉपिक पे और वीडियो चाहिए रिलेटेड टू DU notification. मतलब जैसे एक मैंने खुद टॉपिक सोच रखा है कि कोई बच्चा defence exam की तैयारी करना चाह रहा है तो उसको कौन कौन से कोर्सेज में एनरोल होना चाहिए। एक मैंने सोचा हुआ है कि यार बेस्ट कॉलेजेस की वो बता देता हूँ कि कौन सा कॉलेज किस कोर्स के लिए बेस्ट है। ये मैंने खुद दो सोचे हुए हैं जो मैं लेकर आऊंगा कल परसों में। अगर आपकी भी कुछ इस टाइप की चीजें हैं जो आप पूछना चाहते हो रिलेटेड टू DU Admissions, तो आप जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। मैं डेफिनेटली ट्राई करूंगा कि उस टॉपिक पे वीडियो आ जाए, ताकि जो डाउट्स आपकी हैं, जो, जो भी असमंजस में आप रह रहे हैं because of improper guidance, मैं आपको देने की पूरी कोशिश करूंगा। आपको बदले में ये करना है कि ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करना है, Learn with Sumit के इस परिवार को बड़ा करना है। आपको ये करना है, मैं ये करूंगा अपनी तरफ से, जो मेरे एफर्ट्स हो सकते हैं कि भाई आपको हर चीज की प्रॉपर गाइडेंस में दूं, वो मैं जरूर दूंगा। ठीक है यार, तो please do support me and keep sharing Learn with Sumit. चलिए जी, तो सीधा मैं आपको ले चलता हूं उस notification पे। देखो ये इस 125 पेज की notification है, ठीक है, DU की। तो मैं चाहता हूं कि इसके बारे में जो भी इंपॉर्टेंट Important points हैं मैंने सारे येलो में हाईलाइट कर दिए हैं, तो आपको यहीं से सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी, टेंशन वाली कोई बात होगी नहीं। ठीक है, अच्छा एक और बात ध्यान रखना कि अगर आपको इसकी ये पीडीएफ चाहिए तो ये पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। कहाँ पे, अपना जो telegram channel है Learn with Sumit, ठीक है, उसका डिस्क्रिप्शन लिंक भी डलवा दूंगा, वहां पे आप इसकी पीडीएफ भी एक्सेस कर सकते हैं। चलिए जी, ठीक है, तो ये है अपना बुलेटिन अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज 2020-21 के एडमिशन। ठीक है, तो ये चलो स्टार्टिंग के कुछ पेजेस तो ऐसे ही हैं, हम सीधे सीधे मेन मुद्दे पे बात आएंगे। मैंने सारे के सारे बता रहा हूँ ना, सब चीजें हाईलाइट कर दी है, अच्छे से पढ़ के हाईलाइट कर दी है। देखो आप सबको पता है because of Covid, ठीक है, मतलब काफी कुछ तो डाउट्स वैसी थी, पता नहीं DU कब निकालेगा, कैसे निकालेगा, कैसे एडमिशन होगा। तो DU ने पहले ही क्लियर कर दी है बात ये कि कोई भी कोई भी चेंज DU कर सकता है एंट्रेंस एग्जाम में या फिर एडमिशन प्रोसेस में एज पर कोविड जो भी। देखो मान लो कि सिचुएशन बहुत ज्यादा बुरी हो जाए तो वो आगे पीछे स्केड्यूल कर सकता है, जो स्पोर्ट्स ट्रायल होते हैं, म्यूजिक ट्रायल होते हैं, सर्टिफिकेट वेरीफाई वगैरह होते हैं, इन सब में वो मतलब चेंजेस कर सकता है कोविड को ध्यान में रखते हुए। ठीक है, तो एप्लीकेंट से वो एडवाइस, एप्लीकेंट्स को एडवाइस दे रहा है कि वो वेबसाइट को वेबसाइट को रेगुलरली देखता रहता है कि कोई भी अपडेट वेबसाइट पे आए तो उसको पता लग जाए, और इधर उधर के ज्यादा सोर्सेज से भरोसा ना करे, सीधा वेबसाइट पे फोकस करे, ज्यादा बेटर है।
देखो DU में ना दो टाइप के एडमिशन होंगे, ठीक है। एक होते हैं जो एंट्रेंस बेस होते हैं जिसमें आपको एंट्रेंस टेस्ट देना होता है, एक होता है जो मेरिट बेस्ड होता है, यानी आपके जो ट्वेल्थ में मार्क्स आए होते हैं उसके बेसिस पे होता है। जो एंट्रेंस टेस्ट है उसे कंडक्ट कराती है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, ठीक है। वो कौन कौन से कोर्सेज के लिए कराती है एक बार ये थोड़ा देख लो ध्यान से। अगर आपको बीए ऑनर्स करना है बिजनेस इकोनॉमिक्स में, अगर आपको बैचलर इन मैनेजमेंट स्टडीज करना है, बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन करना है, या BTech IT and mathematical innovation में करना है, बीए ऑनर्स करना है human humanities and social sciences में, बैचलर ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन करना है, bachelor of science and physical education, health education sports करना है, बीए ऑनर्स करना है मल्टीमीडिया एंड मास कम्युनिकेशन में, या फिर फाइव ईयर इंटीग्रेटेड प्रोग्राम करना है जर्नलिज्म में। अगर आपको ये कोर्सेज करने हैं तो आपको एंट्रेंस टेस्ट के थ्रू एडमिशन मिलेगा। इसके अलावा जो होगा वो मेरिट बेस होगा, ठीक है। एंट्रेंस टेस्ट कहाँ कहाँ पे कंडक्ट करे जाएंगे, देखो ये मैंने सेंटर सारे हाईलाइट कर दिए, यहाँ यहाँ पे एंट्रेंस टेस्ट आपके कंडक्ट कराए जाने हैं। जो जो पॉइंट्स मुझे इसमें से डिस्कस करना है मैं आपको वो सारे मैंने हाईलाइट कर दिए हैं, उन उन पॉइंट्स को मैं बढ़िया तरीके से डिस्कस करूंगा, आप टेंशन बिल्कुल भी मत लो। ये देखो जी, सबसे पहले बात तो मेरिट बेस और एंट्रेंस बेस, मैंने आपको बताया मेरिट बेस और एंट्रेंस बेस। मेरिट बेस मतलब जो ट्वेल्थ में आपके मार्क्स आएंगे वो होगा। एक बात आपको इस बार बहुत ज्यादा ध्यान में रखने वाली है कि कोई भी ऑफलाइन एडमिशन नहीं है। इससे पहले क्या होता था, DU का फॉर्म निकलता था, आप DU में जाते थे, वहां पे जाके सारी चीजें फॉर्म वॉर्म भरते थे एंड ये सारी सारी बातें हुआ करती थी। मैंने लास्ट ईयर अपने कजन का कराया था, तो वहीं DU में जाके वहीं पे आप जाके फॉर्म भरेंगे, सारी डिटेल्स वो वहीं पे बताते थे। ऐसा इस बार कुछ भी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन एडमिशन है। ये क्यों आपको सबको पता है, कोरोना के चलते सारे कारनामे हैं, ठीक है। एंड जो ये जो ऑनलाइन एप्लीकेशन वाला फॉर्मेट है ये सिर्फ और सिर्फ इस वेबसाइट पे होगा, इसके अलावा कहीं नहीं होगा, ठीक है। U G dot D U dot A C dot in, ठीक है। इसके अलावा कहीं और किसी सोर्स पे अपना जाए, सिर्फ और सिर्फ इस वेबसाइट के थ्रू आपको फीस सबमिट करनी है, ठीक है जी। कोई ऑफलाइन एडमिशन नहीं है। और भाई साहब जिस बंदे ने एक बार रजिस्टर कर लिया तो उसका एक अकाउंट बन जाएगा, उस अकाउंट के थ्रू उसका मतलब आईडी पासवर्ड होगा और उस अकाउंट के थ्रू अपने एक्सेस कर पाएगा, और सारी चीजें उसकी उसी पोर्टल पे अपडेट होती रहेगी, सब कुछ वहीं पे अपडेट होती रहेगी। इसके अलावा टाइम टू टाइम जो DU है वो कुछ ना कुछ गाइडेंस देता रहेगा, आप अपनी जो वेबसाइट है उसको रेगुलरली विजिट करते रहे तो वो DU जो है इंफॉर्मेशन देता रहेगा। तो चलिए आगे चलते हैं। सबसे पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लीजिए। मैंने अगेन दोबारा हाईलाइट कर दिया है कि भाई साहब आप इंडिया के सिटीजन होने चाहिए, आपने ट्वेल्थ क्लास पास करी होनी चाहिए, ठीक है। एंड जो बच्चे पूछते हैं सर मेरी कंपार्टमेंट है क्या मैं अप्लाई कर सकता हूँ, नहीं जी, आपका हर सब्जेक्ट में पास लिखा होना चाहिए तभी आप कर सकते हैं। कुछ बच्चे पूछते हैं सर अगर मेरा गैप ईयर है तो कुछ फर्क पड़ेगा क्या, नहीं जी, गैप ईयर है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। गैप ईयर वालों के लिए स्पेसिफिकली हाईलाइट करके लिखा हुआ है कि अगर आपका गैप ईयर है तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा आपको एडवांस मतलब एडमिशन में कोई डिसएडवांटेज आपको नहीं हो रही है। कितनी फीस है ये भी आप एक बार देख लीजिए। अगर आप नॉर्मली मेरिट बेस्ड एग्जाम के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं तो दो सौ पचास रुपये फीस है। अगर, अगर आप यू आर या फिर मतलब जनरल या फिर ओबीसी से हैं, अगर आप S C S T P W D I W S category से हैं तो आपको जी सौ रुपये पे करना है, ठीक है। और ई सी ए या स्पोर्ट्स कोटा से आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो सौ रुपये एक्स्ट्रा पे करोगे, ठीक है। एंट्रेंस बेस के लिए आप साढ़े सात सौ एक्स्ट्रा पे करोगे, ठीक है यार। ये सारी बातें आप एक बार देख लेना।
अच्छा, इस बात को आपको ध्यान रखने की जरूरत है कि इन्होंने स्पेसिफिकली बोला है कहीं और आपको फीस जमा नहीं करनी है। जो पोर्टल दे रखा है, जिस पोर्टल मैंने स्टार्टिंग बताया, सिर्फ और सिर्फ वहीं पे फीस जमा करनी है, इसके अलावा कहीं नहीं करनी है। और वेबसाइट को मतलब आप लास्ट डे तक का वेट ना करें, ये ना करें कि भाई लास्ट डे तक हम अप्लाई कर देंगे, उससे पहले तक ऐसे मजे मारे, ये ना करें, बिकॉज उस टाइम वेबसाइट हैंग वगैरह होने का सीन रहता है। तो प्लीज़ थोड़ा सा रिस्क ना ले और पहले अप्लाई कर दे। इसका मतलब ये नहीं कि आप आज ही अप्लाई कर दोगे, आज अप्लाई करने के लिए मैं नहीं कह रहा हूँ, कम से कम एक हफ्ते बाद थोड़ा सोच समझ के अप्लाई करना, लेकिन लास्ट डे तक वेट मत करना, ठीक है। इसके अलावा ये बात और है कि अलग से जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे लिखा हुआ है, इसके अलावा कोई और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया नहीं है। कोई अगर कॉलेज आपको बोलता है या कोई बंदा बोलता है आपको किसी टाइप से फ्रॉड करने की कोशिश करता है, तो बता रहे कोई और एक्स्ट्रा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया नहीं है, जो यहाँ पे लिखा हुआ है बस यही है, ठीक है। इसके अलावा कुछ भी नहीं है, ठीक है। और हाँ, ये बच्चे पूछते हैं सर बेस्ट फोर का क्या सीन होता है। देखो हर कोर्स की ना जो ये वो होती है डिमांड होती है वो अलग अलग होती है। आप ये मत सोचना कि मतलब नॉर्मली हर कोर्स में बेस्ट फोर चाहिए होता है, नहीं, वो अलग अलग कोर्स की अलग अलग है, मैं आपको दिखा दूं अभी आके। लेकिन बेस्ट फोर का मतलब होता है जो आपने सब्जेक्ट लिए हैं, एक नॉर्मली बता रहा हूँ मैं, जो आपने सब्जेक्ट लिया है एक लैंग्वेज प्लस में और तीन सब्जेक्ट। लैंग्वेज जैसे मान लो मैं था नॉन मेडिकल स्टूडेंट था, तो मेरा एक इंग्लिश के मार्क्स प्लस में तीन मार्क्स, तीन सब्जेक्ट कोई कोई भी और, ठीक है। जनरल मतलब ये होता है, लेकिन हर कोर्स के अपनी अलग क्राइटेरिया होता है, मैं आपको वो बता दूंगा। आपको जो जो बच्चा, जिस बच्चे ने अभी तक अभी तक रिजल्ट नहीं आया, बहुत बच्चे ऐसे हैं जिसका अभी तक रिजल्ट नहीं आया, तो जिसका अभी तक रिजल्ट नहीं आया उनको घबराने की कोई जरूरत नहीं है। एक अलग से उन, उनके लिए बाद में पोर्टल को ओपन करा जाएगा, ठीक है। वहां पे अपने मार्क्स को एडिट कर सकते हैं, फॉर्म अभी भर देंगे और मार्क्स को एडिट कर लेंगे बाद में, कोई टेंशन वाला कोई सीन नहीं है, ठीक है। और कहीं कुछ जगह पर रिलैक्सेशन पे जहां भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कुछ परसेंटेज दे रखी होगी ना, तो वहां पे हमेशा जो एस सी एस टी वाले हैं उनको पाँच परसेंट कम में होगा। जैसे मान लो कि किसी कोर्स में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फिफ्टी परसेंट, ठीक है, तो एस सी एस टी को होगा फोर्टी फाइव परसेंट, ओबीसी के लिए होगा टेन परसेंट का कम, मतलब कि ten percent of the given criteria, मतलब कि मान लो फिफ्टी परसेंट था क्राइटेरिया तो फिफ्टी का फाइव परसेंट, फिफ्टी का टेन परसेंट कितना होगा फाइव, तो ओबीसी के लिए होगा फोर्टी फाइव। कहीं था फोर्टी, मान लो कहीं था फोर्टी फोर्टी परसेंट क्राइटेरिया, तो फोर्टी परसेंट में एस सी एस टी के लिए होगा थर्टी फाइव, बिकॉज पाँच परसेंट कम होगा, लेकिन ओबीसी के लिए होगा फोर्टी का टेन परसेंट कम, यानी फोर परसेंट के यानी छत्तीस परसेंट, ठीक है। ये सिस्टम है, ये यहाँ पे एग्जांपल सोल्व करके भी दिखाया भी हुआ है, आप देख लेना अच्छे से, ठीक है। चलिए जी, अच्छा ये ना कुछ, ये मैं वही बता रहा हूँ, एलिजिबिलिटी, एलिजिबिलिटी एंड वो सब पहली पहली कैटेगरी बना दी लैंग्वेज सब्जेक्ट। तो लैंग्वेज सब्जेक्ट में क्या क्या क्राइटेरिया रहेगा, बेस्ट फोर के इनको चाहिए, ठीक है, बेस्ट फोर के वो चाहिए। तो मैं वही कह रहा था, ये हर हर उसके हर कोर्स की अलग वो बनेगी एलिजिबिलिटी, अलग तरीके से मेरिट लिस्ट कैलकुलेट होगी। तो आपको देखना पड़ेगा आपको कौन से कोर्स में एडमिशन लेना है। आप ध्यान से इन सारे कोर्सेज को देखिए। जैसे एक ये जो CBSE के अलावा किसी और बोर्ड से बिलोंग करते हैं उनको ये मतलब जैसे मान लो कोई सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट के नाम में डिफरेंस हो सकता है, जैसे मान लो यहाँ पे नाम कुछ और हो, उनके स्टेट बोर्ड में नाम कुछ और हो, तो उनको अपने जो रिस्पेक्टिव प्रिंसिपल है या हेड ऑफ इंस्टीट्यूशन है वहाँ से साइन करवा के लाना पड़ेगा। देखो जी हाँ इसका मतलब ये है, मतलब कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हमारा ये सब्जेक्ट और आपका ये सब्जेक्ट सेम ही है, ठीक है। तो ये सब बातें इन्होंने बोली गई है। चलो ठीक है, ये बातें जो जो बच्चे दूसरे बोर्ड से बिलोंग करते हैं उनको सारी बातें पता ही होंगी, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। और जितने भी एग्जाम है थ्योरी प्रैक्टिकल उसमें सेवेंटी थर्टी का रेशियो मेंटेन होना चाहिए, ठीक है। अगर मेंटेन नहीं है तो फिर अलग तरीके से उसका प्रोसीजर आप इसको पूरा पढ़ लीजिएगा, ठीक है। मतलब ये नॉर्मली होता ही है, कोई टेंशन वाली बात नहीं। देखो ये मैं वही बता रहा हूँ, अभी अलग अलग कोर्सेज के लिए अलग अलग एलिजिबिलिटी है। बी ऑनर्स आपको इंग्लिश करना है तो देखो फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स चाहिए, फिर इसमें भी अलग अलग आप कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हो वो सारी बातें, ठीक है। इसके अलावा इसमें आपको बेस्ट फोर चाहिए, तो ये मैं वही कह रहा हूँ, आपको देखना पड़ेगा कौन से कोर्स में आप अप्लाई करने वाले हो, उसके हिसाब से एलिजिबिलिटी अलग अलग है, ठीक है। ये देखो बी ऑनर्स हिंदी है तो इसके इसके लिए पूरी की पूरी को बता रखी है भाई आपको कैसे क्या करना है। कोई और लैंग्वेज है तो उसके लिए हर कोर्स के लिए अलग है, तो आपको एकदम पढ़ना पड़ेगा कि भाई साहब मेरा कौन सा कोर्स है। जैसे देखो बहुत ही फेमस को ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, ये सब जितने भी कोर्सेज हैं तो इनके लिए अलग से पूरा लिखा हुआ है। आपको फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स चाहिए, उसके अलावा किस तरीके से कैसे वो निकलेगी, मेरिट निकलेगी, सारी की सारी चीज़ आपको बता रखी है। तो हर कोर्स में आपको देखना होगा कि आपको कौन से कोर्स में एडमिशन लेना है और उस कोर्स के अकॉर्डिंग आपको एलिजिबिलिटी देखनी होगी कि आप एलिजिबल है या नहीं है। बिकॉज इतनी डिटेल में कोई फायदा नहीं है मेरा बताने का, बिकॉज हर बंदे की अपनी अलग रिक्वायरमेंट है। तो अपनी इस, इस पीडीएफ को मैं प्रोवाइड करवा दूंगा अपने telegram channel learn with Sumit पे, वहां पे जाके जिसका जिसका जिस कोर्स में एडमिशन लेना है उसके हिसाब से एलिजिबिलिटी आप पढ़ लीजिए। जैसे मैं बता रहा हूँ नॉन मेडिकल साइंस वाले बच्चों के लिए बेस्ट फोर पूछा हुआ है, ठीक है। अब देखो अब कंप्यूटर साइंस में ले रहे हो तो उस बेस्ट फोर में एक मैथमेटिक्स भी आना चाहिए, इस टाइप की सारी बातें। अगर आप ये देखो ना कंप्यूटर साइंस ऑनर्स कर रहे हो, मैथमेटिक्स कर रहे हो तो भाई क्या सिस्टम है, मैथमेटिकल साइंस कर रहे हो तो क्या है, सबका अपना अलग अलग है। इंटरडिसिप्लिनरी करना चाह रहे हो तो क्या है, इंटरडिसिप्लिनरी करना चाह रहे हो तो क्या सीन है, एंथ्रोपोलॉजी में करना चाह रहे हो तो भाई किस टाइप का क्या सीन रहेगा, अगर आप जूलॉजी बॉटनी में करना चाह रहे हो तो क्या सीन रहेगा। हर कोर्स का अपना अलग अलग क्राइटेरिया है, आपको देखना होगा कि, कि आपको कि आपको कौन से कोर्स में एडमिशन लेना है, उसके हिसाब से आपको अपने फिल्टर बनाने होंगे, ठीक है। तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हो जाएगा। इसके अलावा भी डिटेल गाइडलाइंस की किस तरीके से रजिस्टर करना है ये भी बहुत ही जल्दी DU अपने पोर्टल पे अपलोड करने वाला है। अभी तक तो सिर्फ नोटिफिकेशन डाली है, तो सारी चीज़ें धीरे धीरे आती रहेंगी, घबराने की कोई जरूरत नहीं है। विद टाइम जैसे जैसे चीज़ें आएंगी मैं वीडियोस बनाता रहूंगा, जैसे जैसे चीज़ें आएंगी मैं तब तक के लिए एक काम कर लो, किसी के पास अगर ईमेल आईडी नहीं है तो वो ईमेल आईडी बना लो, ठीक है। ईमेल आईडी जरूर जरूर चाहिएगी, ठीक है। तो ईमेल आईडी बना लो, उसमें हो सके तो ईमेल आईडी में अपना नंबर वंबर रजिस्टर कर लेना ताकि थोड़ी सी चीज़ें चीज़ें सही रह जाए, ठीक है। ये देखो क्लियरली सेवन सेवन पॉइंट लिखा हुआ है, सेवन्थ नंबर पॉइंट देखो कि भाई साहब अगर किसी बच्चे का जो एग्जाम है अभी तक पेंडिंग है तो टेंशन ना ले, बाद में उसको ऑप्शन दिया जाएगा एडिट करने का, एक टाइम ऑप्शन होगा एडिट करने का जहां पे अपने वो मार्क्स डाल सकेगा। तो ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ढंग से सारी चीजें हो जाएंगी, ठीक है। घबराए ना बच्चे, फॉर्म भरे अपना, ठीक है। और ये जितने भी सर्टिफिकेट्स वगैरह आप अपलोड करोगे उनको बहुत ही ध्यान से करोगे अपलोड, ये बातें इसमें लिखी गई है कि हर एक चीज़ को बहुत ही ध्यान से अपलोड करोगे। अगर आपने डिमांड करी तो मैं एक अलग से बना भी दूंगा कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए फॉर्म वॉर्म भरने के लिए, ठीक है।
बाकी मुझे लगता नहीं है आप पढ़ोगे तो सारी चीज़ें हो जाएंगी, ठीक है। ये रीओपनिंग वाला मैंने बता दिया है कि जो मार्क्स वार्क्स आप दोबारा वो करोगे, हर हर कॉलेज की कम से कम ना पांच कट ऑफ तो आनी ही आनी है, ठीक है। तो टेंशन वाली कोई बात नहीं। हाँ ये हो सकता है अगले कट ऑफ में कुछ मूवमेंट ना करे, सेम रहे, लेकिन ना पांच कट ऑफ आएगी, ठीक है। तो ऐसी कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। और ये सब चीज़ आगे का प्रोसेस है, ये थोड़े से और डिटेल में नोटिफिकेशन भी आएगी, मैं इनको आगे आगे कवर कर दूंगा अपनी वीडियोस में, ठीक है। अगर आप मुझे आप कमेंट में बताएंगे आपको किस किस टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए, ठीक है, पर इन पर्टिकुलर टू DU, तो मैं वो उन उन टॉपिक के ऊपर वीडियोस बना दूँ, बिकॉज देखो नोटिफिकेशन तो बहुत बढ़िया, बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो आप आपको क्या चीज़ें चाहिए, जैसे किसी को अगर ये जानना हो कि भाई कौन से कॉलेजेस बेस्ट है DU के लिए, तो मैं उसके लिए एक वीडियो बना दूंगा, ठीक। किसी को जानना हो कि defence exam की तैयारी कर रहे हैं तो फिर कौन सा एग्जाम चाहिए, तो उसके लिए वीडियो, लेकिन उसके लिए आप कमेंट करो ताकि मुझे मेरे पास इनफ कमेंट आने चाहिए, मेरे मुझे पता लगना चाहिए कि हाँ जो मैं एफर्ट्स लगा रहा हूँ उसका मतलब कोई है देखने वाला, राइट, तभी फायदा है इन सारी चीज़ों का, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दी, एक मैं इसको पीडीएफ में डाल रहा हूँ, थोड़ा पीडीएफ को आप भी पढ़ो, ठीक है। और चीज़ें बाकी ठीक है, मैंने मेन मेन चीज़ें बता दी है। आगे फिर आगे वो सारी बातें एंट्रेंस एग्जाम के लिए किस तरीके से क्या करना है, सारी बातें वो हर उसमें है। बाकी जो जो आपके लिए जो मेन पॉइंट्स है, स्टार्टिंग के बीस पेज ही थे, जिसमें जो मेरिट बेस वाले एग्जाम है ना उनके लिए बीस पॉइंट ही थे। जो एंट्रेंस बेस वाला सिस्टम है उसका सिस्टम थोड़ा अलग अलग होता है, तो उसके लिए सारी बातें लिखी गई है, ठीक है। तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, मेन मेन पॉइंट आपके मैंने कवर कर दिए हैं, थोड़ा सा आइडिया मैंने आपको दे दिया किस तरीके से कैसे आपको नोटिफिकेशन को पढ़ना है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। फीस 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 भरिए, रजिस्टर तो कर ही सकते हैं, और धीरे धीरे मैं आपको पूरा गाइड कर दूंगा, टेंशन वाली कोई बात नहीं। एक बार आपने फॉर्म भर दिया तो रजिस्ट्रेशन फॉर्म की फीस वीस कुछ वापस नहीं होनी है, ठीक है जी। रजिस्ट्रेशन फीस की कुछ वापसी नहीं है, इन बातों का आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए फिर चल, चलते हैं, खत्म करते हैं। मुझे लगता नहीं कि बहुत ही ज़्यादा कुछ ऐसी चीज़ है अब जो मैं आपको बता पाऊँ, क्योंकि कुछ ऐसा है नहीं, ठीक है, कुछ ऐसा है नहीं अब, ओके। कुछ ऐसा होगा तो मैं आपको जरूर अपडेट करूंगा। बाकी आपको किस टॉपिक पे इन पर्टिकुलर वीडियो चाहिए आप मुझे थोड़ा सा कमेंट सेक्शन में बताओगे तो मैं जरूर कुछ ना कुछ करूंगा। चलिए जी, फिर तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें वीडियो को, हम मिलते रहेंगे। जय हिंद, जय भारत।